जैस तन्देव मकारास के दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके हिदैनी का रासी फल में मैं हूँ आचारिस के तिवारी दोस्तों हाजिर हैं आपका रासी फल लेकर बात करेंगे बुधवार 20 नमंबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा तो आईए रासी फल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं आज बुधवार 20 नमंबर 2024 मार्गसिस कृष्णपक्ष की पंचिमीती थी विक्रमी संबत 2080 आज का सुर्योदे 6 बच के 48 मिट पर होगा तो यहाज का सुर्यास 5 बच के 25 मिनट पर होगा आज के दिन चंद्रमा मिथुन रास में रहेंगे 8 बच के 47 मिट सुवह तक उसके बात करकर रास में प्रवेस कर जाएंगे बात करेंगे आज के महुर्तों की तो बर्म हमुर्त रहेगा 5 बच के 1 मिनट से 5 बच के 24 मिनट तक अब जीत महुर्त आज नहीं रहेगा बिजे महुर्थ रहेगा एक बज़ के 53 मिनट से दो बज़ के 35 मिनट तक आज अमरित काल का समय रहेगा बारा बज़ के 27 मिनट दो पहर बास से दो बज़ के 2 मिनट तक तो ये थे आज के सुम्मुहूर्थ, इन सुम्मुहूर्थों में आप कोई विसुब और अच्छे कारियों के सुरुआत कर सकते हैं आज का राहुकाल का समय रहेगा, दोपहर बाद 12 बच के 7 मिनाट से 1 बच के 26 मेर तक राहुकाल के समय किसी भी सुभ और अच्छे कारियों के सुरुआत नहीं की जाती है अब आई जानते हैं आपके रासी फल के बारे में तो मकरास के दोस्तों आज कुछ गलत फहमियां पैदा हो सकती हैं इसलिए थोड़ा साथधान रहें आज बाहन दुरगटना के संभावना है यातरा के दोरान सतर के रहने की जरुवत है ससुराल पक्ष में मांगली कारिक्रमों की जानकारी मिलेगी ध्यान और आत्वचिन तन आज आज आपके लिए फायदे मन साबित होंगे आज आप अपने खर्चों पर ध्यान देंगे और आपका समय अपने बिरोधियों से किस प्रकार छुटकारा पाने में बितीत होगा काम को लेकर इस्थितियां आपके हाथों में दिखेंगी और आपकी बुद्धी आज आपको कुछ अच्छे अवस्था प्रदान करेगी जिससे आपका काम बेहतर तरीके से होगा मकर रास्क दोस्तों आज आपका मन पूजा पाठ में अधिक लगेगा यदि आप नोकरी कर रहे हैं तो आज किसी स्थान पर स्थान तरण हो सकता है जहां से उपर नीचे करने में आपके थोड़ी दिक्कत होगी पारिवारिक कार करने में भी घर के सभी सदस्यों का आपको सहयोग मिलेगा साथ ही आज आप अपने कार्षेत्र में अलोचनाओं का सिकार भी हो सकते हैं इस बात का भी आज आपको बिसेज ध्यान रखना होगा राजनीतिक छेत्र में कियेगे प्रयासों में सफलता हासिल होगी सरकार और सत्ता के साथ गटवंधन का लाभ आपको मिल सकता है आपके खर्चे अचानक से बढ़ेंगे जिसका ध्यान देना बहुत जरूरी होगा सेहत में भी उतार चड़ाओं हो सकता है कुछ लोगों को बाहर जाने की खबर सुनकर खुसी महसूस हो सकती है साधे सुदा लोगों के ग्रहस्त जीवन में आज का दिन खुसियों के द्वार खोलेगा और आपका जीवन साथी बहुत प्यार से आज आप से बात करेगा आज के दिन सभी मनो कामनाएं पूरी होगी कोई महत पूर्ण कारी पूरा होने पर बधाई देने वालों का आना जाना घर पर लगा रहेगा आज आप किसी पुराने मित्र से मिलने उसके घर जा सकते हैं जो आपकी बेक्तिकर समसाओं को सुलजाने में मदद करेगा अगर किसी रिस्तेदार के साथ पहले आपकी अनबन हो चुकी है तो आज कर दिन रिस्तों को सुधारने के लिए बेतर साबित होगा मकरास के दोस्तों आज आप मनसिक सांती से थोड़े से बंचीत रहेंगे छात्रों के लिए दिन अच्छा है आपको सफलता मिलेगी ब्यापारी बर्ग के लिए नई योजनाओं के सुरुआत करने के लिए आज का दिन सुभ है नूकरी में काम जादा होने की सिकायत हो सकती है हलाकि आज प्रमोसन होने की संभावना भी बन रही है मकर आज के जात्कों के लिए आज का दिन खर्चों की गरना में वितीत होगा आपके दिवांक में काफी समय से कोई न कोई समस्या चल रही है जिससे आपका मांसिक तनाव बढ़ गया है इस बात को आप अपने परिवार बालों को जरूर बताएं जिससे आपको इस समस्या से छुटकारा मल जाएगा काम करने की स्थिती आज बेहतर रहेगी आज आज आप जिस काम को पूरा करना चाहते हैं वा आसानी से पूरा हो जाएगा आपका स्वास अच्छा रहेगा आज किसी काम को करने में जल्दवाजी करने से बचें आज स्वास सम्मन्धी कुछ परेसानी रहेगी ब्यापार के सिलसिले में यात्रा करनी पर सकती है आप साम को बच्चों को साथ पार्क में टहलने के लिए भी जा सकते हैं मगर आज के दोस्तों निरंतर मेहनत और प्रयास से आप रगत की दिसा में आगे बढ़ पाएंगे अपनी दिन्चेरियों को व्यवस्थित रखने के लिए आपको टाइम टेबल बनाना होगा रोमांटिक विचारों में खो सकते हैं परिवार के सदस्यों की मदद मिलेगी करीबी रिष्टे आपके लिए बेहत खास साबित होंगे तो ये था आज आपका रासी फल कल फिर से एक नए रास फल के साथ होंगे जैसने देओ